दोस्तों आपको आज के इस वीडियो में बकरी पालन करने के एक दासू ट्रिक बताने वाले हैं जिसके मादेम से आप हर महिने की लाकों की कमाई कर सकते हैं ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ क्योंकि मैंने इस वीडियो में जो भी इनफोर्मेशन बताई है वो जितने भी expert है बकरी पालन वेवसाई पहले से पिछले 3-4-5 सालों से चला रहे हैं उनके मादेम से सीखी है और ये trick इतनी लाजवाब है क्योंकि इस trick के मादेम से ही वे पुराने वाले जितने भी बकरी पालन वेवसाई करने वाले customer है उनके मादेम से हमें को हमारे द्व खर्चे में इतनी अच्छी आमदनी होगी लेकिन इसके लिए आपको कुछ 5 या 6 step है उनके अनुसार ही कारिये करना होगा क्योंकि आप इस business की सुरुवात करना चाहते हैं और सुरुवात में ही अगर आप इन step के मादेम से अपने कारिये को पूरा करते हैं तो फिर आपको ज्यादा नुकसान नहीं देखने को मिलेगा सबसे पहले आपको बता देते हैं बकरी लोन के लिए बैंक की और से आपको 3 लाख रुपे का लोन परते क किसान को 20 बकरियों के लिए दिया जाता है और इन 20 बकरियों के लिए आपके पास कम से कम 30 इंटू 50 वर्ग पूट का एक पलोट होना जरूरी है क्योंकि इस पलोट के माद्यम से ही आपकी बिजनेस की सुरुवात की जाएगी और इस बिजनेस की सुरुवात से ही आपको काफी ज्यादा बेनिफिट दिया जाएगा आपको बता दे बकरी लोन की ब्याज़दर 4 परसेंट देनी पड़ती है अ उसको देखकर पसु किसान क्रेडिट काइड का अपलाई कर सकते हैं, बहुत ही आसानी से बनाया जा सकता है, केवल 4% इंट्रेस्ट रेट आपको परते के बकरी लोन या हो या गाय या बहेंज कोई भी लोन लेना चाहते हैं, उसके लिए केवल 4% ब्यासदर देनी पड़ती ह चलिए जानते हैं किसान के पास अगला क्या स्टेप होना चाहिए, किसान के पास 20 बकरियों के लिए जालीदार एक सेट होना चाहिए, जो कम से कम 10 इंटू 15 वाई एक एरिया होता है, 10 इंटू 15 फूट वरग पूट का एक एरिया होना चाहिए, जिसमें जालीदार सेड 10 से होना जरूरी है ताकि बक्रिया है जो गर्मियों में या सर्दियों में बचाव किया जा सके और इससे अच्छी बक्रियों की रख रखाव किया जा सकता है बक्रिया अपने आराम से वहीं थंडे वातावण में बैठ सकती है और जो सर्दियों के मौसम होती है उन सेडों के बा लिए तीन दिन में तीन से चार बार गर्मियों के मौसम में पानी की उत्म विवस्ता बक्रियों को देना चाहिए ताकि वे अच्छे से खाना पिना कर सकें और 20 क्विंटल आपके पास हरा चारा या सूका चारा होना आउसिक है यह स्टॉक के रूप में होना चाहिए ताकि अ से नीचे का टोटल खर्चा है और इस खर्चे से आप 20 वक्रियों का रख रकाव से अपने इस बिजनस की सुरुवात कर सकते हैं दोस्तों सेड बनाने के लिए आपको कुल खर्चा 30,000 रुपया आएगा और पानी की होज बनाने के लिए आपको 3500 रुपया में एक होज पानी की आवसकता अनुसार बड़ी आसानी से बन जाती है और पानी की बोरिंग के लिए आपको 25,000 रुपये 24-25,000 रुपये देने पड़ेंगे और हरे लाइट और पंखे की विवस्ता भी उतम होनी चाहिए क्योंकि गर्मिया हर इंसान और हर जानवर को लगता है तो इसके लि के लिए 10,000 रुपये बस इतना खर्चा एक साल के लिए आपकी बकरियों के लिए तयार हो गया है और बकरिया आप सभी जानते हैं साल में दो बार ब्याउंत करती है और इसी के मादिम से ही आपकी इंकम ज्यादा होती है एक बकरी कम से कम दो बचा आसानी से लाती है और हर साल अगर आपके पास 20 बक्रियां होगी तो आने वाले एक से दो साल के बीच में आपके पास कम से कम 80 बक्रियां होगी तो आप अनुमान लगाईए किसान सात्यों इतनी अच्छी कमाई है क्योंकि इनका रख रखाओ करना आप अपने जो 30 इसके अलावा फिर भी कोई डाउट या क्लियर आपको करना है तो फिर आप कमेंट बॉक्स में हमें पूछिए नए वीडियो के साथ एक पूरी जानकरी आपको फिर से बताएंगे ताकि हर किसान अपने स्वयम का रोजगार सुरू कर सकते हैं उमीद करते हैं आपसे यही कि वीडियो में जो भी इनपोर्मेशन बताईए वो आपको सोट संक्सिप्त में पूरी जानकरी मिल गई है इसके अलावा कोई सवाल ये डाउट है तो एक नए वीडियो के साथ फिर मिलेंगे बक्री पालन कई धासू ट्री के किसान साथियो इसी ट्री के मादेम से अगर आप अपने विवसाई की सुरुवात करते हैं तो बहुत अच्छी तरह से आप एहर मैने की लाखों की कमाई कर सकते हैं मिलेंगे एक नए जानकरी के साथ तब तक के लिए जेहिन जेवार्थ